हेलो दोस्तों मैं हूँ संदीप सींग, वेलकम बैक टू रिइनफोर्स, लाइफलाइन फोर सिविल इंजिनियर्स दोस्तों पिछले दो हपतों से पूरे देश में सबसे जान्दा चर्चा का वेसे बना हुआ है उत्रा खंड के उत्रकासी में बन रहा सिलक्यारा बलको टनल 12 नॉमबर को जब पूरा देश दीपावली की तैयारी में लगाता उस समय हमारे देश के कुछ जीतन राम माजी एक पहाल का गुरूर तोड़ने में लगेते और ठीक उसी सुबह साड़े पांच बजे वो टनल कॉलेप्स कर जाती है और 41 से जान्दा मजदूर उसमें फस जाते हैं पूरे 17 दिन करीबन 400 गंटे के बाद 28 नॉमबर की साम को उन सभी 41 मजदूरों को सुरच्छित बहार निकाला जाता है आप कल्पना करिए 12 नॉमबर को जब सुबह साड़े पांच बजे ये टनल कॉलेप्स हुई तो उन 41 मजदूरों ने मौत का क्या मंजर देखा होगा उन्हें कोई उम्बीद नजर नहीं आ रही होगी कि हम यहाँ पे जिन्दा हैं या फिर मर गए हैं आप सोचिए कि इस साड़े 4 किलोमीटर की टनल में 60 मीटर का हिस्सा कॉलेप्स हुआ था और आंगे भी चीजे कॉलेप्स हो सकती थी उन्हें कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही थी कि बाहर से हमें कोई बचाने आएगा भी या फिर नहीं आएगा वो मौत को इतने करीब से देख रहे थे मौत उनको टक से चुके जा रही थी और जो लोग बाहर मौजूद थे जो गौर्मेंट की एजनसीज थी जो प्राइविट कंपनीज थी और जो वहां के लोकल लोग थे वो भी वहां पे मौजूद थे हमारे मजदूर होते हैं वो बहुत जांदा physically strong होते हैं लेकिन इन 17 दिनों की कस्म कस्मे 400 घंटों की जिन्दकी में उन्होंने दिखाया कि वो mentally كतना strong होते हैं क्योंकि वो पूरे 400 घंटे के बाद सुरच्छित बाहर निकल के आए हैं मौत के चंगुल से बहार निकल के और ये सब हम जानते हैं कि 41 मजदूर थे इसलिए ये हमारे देश में इतना बड़ा चर्चा का विसे बना अगर साइद 2-3 मजदूर होते तो साइद मीडिया में इतना ये चर्चा का विसे नहीं बनता और इन 17 दिनों में हमारे पूरे देश ने 80 से चोटी तक का जोर लगा दिया था हमारी देश की 15 से जानदा गौर्रमेंट एजिंसी अथोर्टीज और कुछ फोरण के टनल एक्सपर्ट के साथ हम लोग साड़े 600 से जानदा लोग इस प्रोजेट के रेस्क्यू में काम कर रहे थे और मेरी नजर में तो मानो ये साड़े 600 के साड़े 600 लोग अपने आप में हीरो हैं लेकिन मीडिया ने कुछ चंद लोगों को इस रेस्क्यू उपरेशन का हीरो बना दिया है जो कि इंडिया का अभी तक का सबसे बड़ा रेस्क्यू उपरेशन में से एक है और इस रेस्क्यू उपरेशन के जो सबसे बड़े हीरो हैं वो हैं हमारे रेट माइनर्स जिनके बारे में हम आँगे थोड़ा डिटेल में डिसकस करेंगे अब आप बोलोगे सर आप ये कहानी हमें क्यों सुना रहे हैं, ये कहानी हम आपको इसलिए सुना रहे हैं, क्योंकि अभी इस टेनल में 41 से जंदा मजदूर फसेत हैं, कल इसमें आप भी हो सकते हैं, मैं नहीं चाहता हूं कि कल इस तरह से कोई और भी हादसा हो, क्योंकि एक प्रोजेक्ट में सिर्फ labor काम नहीं करते हैं, at the end उस प्रोजेक्ट को तो labor ही execute करते हैं, लेकिन उस प्लान को बनाने वाले civil engineers होते हैं, जो कि इन labor की तरह इंडिया की कई सारी tunnels में काम कर रहे होते हैं, तो एक दिन वो आपका भी आ सकता है, हो सकता है, इन मजदूरों की जग अगर यह लापरवाई नहीं की जाती, तो साइध यह बड़ा हादसा नहीं होता, आज हम इस topic पर बात नहीं कर रहे होते हैं, तो इस tunnel के failure होने के क्या-क्या regions होते हैं, हम इस पर detail में बात करेंगे, तो आप बने रहे हैं हमारे साथ, और हम करते हैं, इस session को detail में start तो सबसे पहले तो मैं आपको इस project के बारे में थोड़ा सा ब्रीफ दे देता हूं कि यह project क्या है और क्यों बनाया जा रहा है, तो आप सभी को पता है कि उत्तराखंड के उत्तरकासी में एक Nestle Highway 134 है, जो कि South End में धरासू और North End में यह मनुत्री को connect करता है, तो उस यह 11 वर्ड को टनल बन रहा है, जो कि सारे 4 km लंबा है, और यह tunnel 4 धम project का बहुत important part है, इस tunnel के बनने के बाद आपको all better में connectivity मिलेगी, अभी तक क्या होता था, कि सर्दियों के समय में बरबारी होती थी तो सारे रास्ते बंद हो जाते थे, और हमें एक लंबा route फॉलो करके जान यानि National Highway Infrastructure Development Corporation Limited था, और इस project के construction काम NECL यानि NowYuga Engineering Construction Limited को दिया गया था, और इस project की अनुमानित धनरासी साड़े 800 करोड से जानदा बता ही जा रही है, तो यह सिलक्यारा बढ़को tunnel साड़े 4 km लंबी है, और इसका 90% काम पूरा हो चुका था, तो आप यह देखेंगे, यह है इस tunnel का सिलक्यारा portal, और इस portal से करीवन 2350 मीटर, यानि 2.35 km तक का काम पूरा हो चुका था, और इस tunnel का जो दूसरा portal है, वो है आपका बढ़कोट, और उस से भी करीवन 1710 मीटर का काम हो चुका था, केबल इस tunnel का करीवन 466 मीटर का हिस्सा बचा था, जिसको अभी खोदा ज मजदूर उस tunnel में उस समय काम कर रहे थे, तो 12 नॉंबर को सुबह 5.30 बजे ये tunnel कॉलेप्स कर जाती है, यानि 60 मीटर का हिस्सा नीचे धस जाता है, उसमें मलवा गर जाता है उपर से, और 41 से जन्न मजदूर उसमें फस जाते हैं, और जिस portion में ये मजदूर फसे थे, वो क और इस घटना के बाद कई तरह की government authorities जैसे आपका NHIDCL है, आपका ITBP है, आपका NDRF है, आपका SDRF है, चाहे वो आपका उत्राखंड police हो, चाहे आर्मी के cops engineers हो, वो सभी लोग इसके rescue operations में लग गए, सबसे बड़ा मुद्दा तो यही ता कि इसके अंदर कितने मजदूर हैं उस समय नहीं पता था कितने मजदूर जिन्दा हैं, कहीं यह मलवा मजदूरों के उपर ही तो नहीं गिर गया, और इस घटना के एक दो दिन के अंदर, टनल के उपरी portion में, दो-तीन pipe डाले जाते हैं, जिसमें एक pipe के थो अंदर oxygen supply की जाते हैं, दूसरे pipe के थो dry fruits और fruits अप communication हो पा रहा था, और उसी camera की वज़े से सभी को एक हो पाया, उनके साथ communication हो पाया, कि पता चला कि हाँ, यह सारे लोग अंदर जिन्दा हैं, और हम लोग communicate करके उनकी होंसले को बढ़ा पा रहा है था कि नहीं, हम लोग यहाँ पे हैं, हम लोग आपके लिए काम कर रहे हैं, जल्दी से जल्दी आपको यहाँ से बहार निकाला जाएगा, और इसी उम्वीद ने उन 41 मजदूरों को उसके अंदर 17 दिन तक जिन्दा रखा, और इसके बाद rescue operation स्टार्ट होता है, तो सबसे पहले हम बड़े-बड़े excavators लगाते हैं, डोजर्स लगाते हैं, उस मलवे क उन्होंने कम से कम चार प्लान बनाए, जिसके थरों हम अंदर वाले मजदूर को rescue कर सकते थे, पहला प्लान यह था कि जो आपका सिल्क्यारा वाला portal है, उस portal से जो मलवा गिरा है, उस मलवे के अंदर हम लोग ड्रिलिंग करके एक 900 mm का pipe डालेंगे, और उसके थरों सारे मज दोरों को निकाला जाए गा, तीसरा प्लान यह था कि जो आपका वर्ड कोड वाला site है, वहां से हम लोग बलास्टिंग करके, जो 466 COMM मेटर वाला हिस्सा है, वहां से मजदूरों को निकाला जा सकता है, और जो चौथा प्लान था कि JOO हमारा सिल्क्यारा वर्ड कोड ट vert tunnel है उसके parallel हमने एक TBM deploy किया था कि वहां से drill करके हम उसको निकाल सकते हैं लेकिन ये सारी process बहुत lengthy लग रही थी उसमें सबसे economical जो सबसे efficient सबसे बहतर plan था वो हमारा plan था first जिस पे हमारे सभी rescue operations की team पूरे focus होके काम कर रही थी और मलवे में drill करने के लिए हमने auger machine को लगाया और auger machine में आप देखेंगे सबसे पहले आपका 35 horsepower का एक auger machine लगाये गया वो आंगे drilling का काम करता है तो कुछ दिन तक वो काम करता है फिर उस machine के जो blades होते हैं वो भी खराब हो जाते हैं और वो machine अंदर फजाती है तो इस 200 horsepower की machine से हम करीवन करीवन आप ये मानिए कि 48 meter तक drill करके 900 mm का 1 MS का pipe डाल देते हैं और उसके बाद ये पूरी drilling machine या फिर auger machine आपकी फस जाती है फिर उसको काट के बहार निकालना पड़ा काटने के लिए फिर हमने एक plasma machine मंगाया जिसके थो काट के पूरा निकाला गया अब आंगे नहीं समझा रहा था कि इसको किस तरह से निकाला जाए फिर पूरा एक अलग से rescue operation तियार किया गया जो कि आप अभी सुन रहा है बहुत जादा चर्चा में है वो है आपका rat mining तो 12 लोगों की एक rat mining की team बनाए गई जिसमें 6 लोग दिली से और 6 लोग यूपी के बलं सहर से बलाए गया है जब इन rat miners को पता चला कि इस rescue operation के लिए हमें बलाए जा रहा है तो उन rat miners ने कुछ भी नहीं सोचा उन rat mining क्या होती है आपको नहीं पता है तो मैं बता दो rat mining यानि चुवा जैसे चुवा जमीन के अंदर बिल करता है उसी तरह से छोटा सा space होता है उस space के अंदर जाके आपको drilling करनी होती है तो 900 mm का pipe था उस pipe के अंदर यह rat miners गए इसमें क्या होता है मैं आपको समझाता हूं कि जो rat miner drill में expert होता है वो क्या करता है कि आंगे की हिस्से की drilling करता है और जो दूसरा बाला है वो क्या करता है मलवे को निकालता है फिर एक rat miner क्या करता है आंगे जगे बनाता है और दूसरा rat miner उस मलवे को trolley भरता है जो उस 9 mm pipe के बाहर मजदूर खड़े होते वो उस trolley को पक और इस प्रोसेस में करीबें दो दिन लगते हैं और इस दो दिन में जो 12 मीटर का portion बचा हुआ था 48 मीटर से लेके 60 मीटर तक का तो यह 12 मीटर का मलबा निकाल के बाहर करते हैं और जो हमारा 900M का pipe था वो पूरा अंदर चला जाता है और उसके बाद उस 900M के pipe को साफ किया जा जाती है और अगले दिन ही उसको helicopter से Ams Risi Case में भेज दिया जाता है उसके बाद उन्हें अपने घर भेज दिया जाएगा इस पूरे rescue operations में हमने कई सारी लोगों को hero बना दिया है जो कि अपनी जगए ठीक है लेकिन हमें इस हादिसे के villain के बारे में भी बात करनी चाहिए हम हमें बात करनी चाहिए कि जो हमारे हमाले जैसे यंग पहार है उसमें हम जहां देखो तहां हम छेद करते जा रहे हैं और अपने infrastructure को develop करते जा रहे हैं तो करना कितना सही है और इसके साथ साथ जो construction company यह इन tunnels को बनाने के काम करती है उनकी भी जाच होनी चाहिए ताकि यह आ इन कंपनियों का जो की construction बनाने का काम कर रही है उनकी उपर कितना action लेना चाहिए और अब हम करते हैं अपने मुद्दे की बात की यह टेनल कॉलेप सी तो उसके पीछे की क्या बज़े रही इस हादसे से हम क्या सीख सकते हैं ताकि आने वाले समय में इस तरह की और भी हदस administration सामने आया है तो उससे हमें यह पता चलता है कि इसमें क्या-क्या कमिया थी क्या-क्या लापरवाही वरती गई ती जिस बज़े से हादसा हुआ तो इसमें सबसे पहली कमी यह थी कि इसमें कोई आपका escape route नहीं था इसमें कोई a rescue channel नहीं था कि कल को कोई अगर हादसा होता तो इन मजदूरों को कैसे बहार निकाला जाएगा? वो भी इस टनल में नहीं बनाया गया था और तीसरे सबसे बड़ी प्राब्लम इस टनल में यूम पाइप नहीं डाला गया था पहले इस टनल के प्लान में यूम पाइप डाला गया था लेकिन कुछ दिन बाद उसको निकाल लिया गया यूम पाइप एक RCC का गोल पाइप होता है जो कि आप sewer lines बगरा में देखते हैं जो कि डाला जाता है ताकि कल को tunnel के अंदर कोई जहरीली gases है या फिर कोई हादसा होता है तो वहां से मजदूरों को या फिर जहरीली gases को बाहर निकाला जा सके तो एक यूम पाइप डाला जाता तो उसका एक standard होता है एक standard procedure होता है वो भी इसमें follow नहीं किया गया last but not least इस tunnel का construction स्टार्ट होने से पहले जब इसकी soil का analysis किया गया पूरा geophysical में अब तयार किया गया तो उस समय क्यों नहीं साबधानी बरती गई कि ये जगह बहुत संब्यदन सील है ये area बहुत संब्यद conceal है वहाँ पर इस तरह का construction नहीं हो सकता अगर आप construction कर रहे हैं तो उसमें बहुत सारे एतिहाद आपको बरतने होंगे और सबसे बड़ी बात इस हादसे से करीवन एक दो हपते पहले वहाँ पे कुछ सुपरवाईर्स ने कुछ मजदूरोंने सिकाइट भी कीती सर उपर से कुछ जहड़ रहा है कुछ चीज़ां उपर से गिर रही है लेकिन वहाँ पर किसी ने ध्यान नहीं दिया अगर ये सारी चीज़ां फॉलो की गई होती तो साइद ये हादसा आज नहीं होता और उत्राखंड में ये कोई पहली बार नहीं हुआ है इसके पहले जोसी मट बा है बहुत संबिदन सील है आप अगर थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे कि जो आपका ये उत्तराखंड वाला रीजन है जो उत्तरकासी वाला रीजन है वह आपका MCT में आता है MCT मितलब आपका मैं सेंट्रल ठस्ट अब ये MCT क्या होता है MCT आपका इंडियन टेक्टोनिक और जो आपकी Erosian Tectonic Plate है उसका matching point है तो ये plate एक दूसरे को push करती रहती है एक दूसरे को धक्का देती है आपस में रगड़ खाती है इसके थो यहाँ पर energy डबल अप होती है और उसके बाद भूकम पाने की probability बढ़ जाती है और उसी region की वज़े से आपको यहाँ पर आई सभी tunnel का audit आपके NHI ने दे दिया है तो जब जागो तभी सवेरा तो इस हादिसे से हमें सीखना चाहिए ताकि आने वाले समय में इस तरह से और भी हादिसे ना हो और इस tunnel के rescue operations में बहुत सारे foreigner tunnel expert की सलाय ली गई ती जिसमें एक tunnel expert Arnold भी थे उन्होंने कहा कि इन पाड़ों स हमें सीखना चाहिए कि कितना humble रहना है हमने पूरे 80 चोटी का जोल लगा दिया उसके बाद भी हमें 17 दिन लग गए I hope इस पूरी case study से आपको बहुत सारी चीज़ सीखने को मिली हो अगर आपके वीडियो अच्छा लगा है किसे like करिए अपने friends के share करिए और आभी तक आपने हमारे youtube channel subscribe नहीं किया है इसको subscribe कर लेजे thank you so much